नमस्कार किसान भाई साथियों, बहुत बहुत स्वागत है आप सभी का दलौदा मंडी भाव यूट्यूब चैनल पर। शुभ दिन, शुभ अवसर, शुभ दिनांक 22 जनवरी 2024 रामलला प्राण प्रतिष्ठा की आप सभी किसान भाइयों को हार्दिक हार्दिक शुभकामनाएँ। आज की दलौदा मंडी से हम जानेंगे नई लहसुन की आवक की रिपोर्ट इस शुभ दिन के अवसर पर, जो कि आपको दलौदा मंडी से सीधे लाइव स्थिति देखने को आज मिलेगी। दोस्तों कितनी आवक अभी सुबह की जो मैं आपको बता रहा हूँ, उसके बाद में दोपहर की अपडेट आपको देखने को मिलेगी आज की लगभग लगभग बारह बजे के आसपास की जो स्थिति मैं आपको बता रहा हूँ, इस वीडियो के माध्यम से आपको देखने को मिल जाएगा कि मंडी के अंदर नई ऊटी लहसुन की आवक किस प्रकार की देखने को मिल रही है। इसके बाद में दोस्तों निर्णय आपका रहेगा, मंडी आना या नहीं आना। मैंने आपको मंडी की आवक की रिपोर्ट देने का प्रयास किया है। मेरी जानकारी दोस्तों अगर आपको पसंद आए तो वीडियो को लाइक जरूर कीजिएगा। पहली बार जानकारी देख रहे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, जिससे कि साथी मित्रों आपको रोजाना की दलौदा मंडी से इसी प्रकार की जानकारी मिलती रहे। जय जवान जय किसान। रामलला प्राण प्रतिष्ठा की आप सभी किसान भाइयों को एक बार पुनः हार्दिक हार्दिक शुभकामनाएं। दोस्तों ये आज की दलौदा मंडी में आई हुई नई लहसुन की आवक की रिपोर्ट। कल मंडी जो चलेगी उसके लिए जो नई लहसुन आना मंडी के लिए शुरू हुआ है और आज की दिनांक लेने में बहुत ही हर्ष का विषय हम सबके लिए कि आज शुभ दिन है, शुभ अवसर है, रामलला की प्राण प्रतिष्ठा है, तो 22 जनवरी 2024 है। तो इस दिन शुभ अवसर काफ़ी हर्ष के साथ खुशी भी है आज के इस दिन की। तो दोस्तों आइए चलते हैं, आज की आवक की रिपोर्ट आपको बता देते हैं। और आप सभी को रामलीला प्राण प्रतिष्ठा की हार्दिक हार्दिक शुभकामनाएं सभी किसान मित्रों को। और ये आज की आवक हमें नई लहसुन की दलौदा मंडी के अंतर्गत देखने को मिली है। और पिछले सप्ताह बाजार भी काफ़ी धुआंधार हमें देखने को मिला है, काफ़ी शानदार के अच्छे किसान भाइयों के चेहरे पर खुशियाँ हमें देखने को मिली हैं। और ये आज की आवक की अपडेट मैं आपको बता देता हूँ दोस्तों, जिसमें भी कुछ गलतियाँ किसान भाइयों ने इस सप्ताह में भी की हैं, क्योंकि बाज़ार को देखते हुए बाज़ार काफ़ी अच्छे चल रहे थे, तो कोई किसान भाई इस प्रकार की भी गलतियाँ करते करते देखने को मिली हैं दोस्तों। बाकी मैं आपसे निवेदन करूँगा कि अगर इस प्रकार का अगर बाज़ार चलता है और इस प्रकार के भाव में अगर लहसुन बिकती है तो निवेदन मेरा यही रहेगा कि कतई आप कच्चा लहसुन मंडी में आप लेकर ना आए दोस्तों, जिससे कि थोड़ा मंडी का भी माहौल ख़राब होता है। अगर आप कच्चा लहसुन मंडी के अंदर लेकर आकर बेचते हैं और उससे काफ़ी किसान भाइयों को मैंने देखा भी है मंडी के अंतर्गत कि कच्चा लहसुन निकाल कर जल्दबाजी करने शायद आपका लहसुन काफ़ी अच्छा बिक रहा है दोस्तों। तो इसमें जल्दबाजी करना ठीक नहीं होगा, क्योंकि अगर आप उसको अगर पाँच दिन और भी अगर रुक जाते तो अच्छा बाजार है जो चल रहा है अभी की स्थिति में, मैं आपको बता रहा हूँ रोज़ाना स्थिति मंडी की जो देखने को मिल रही है। और ये इस प्रकार की आवक आज की मंडी के अंदर हमें देखने को मिली है दोपहर में। और साथ ही साथ किसान भाइयों को बहुत ही अच्छी खबर मैं दूंगा कि मंडी के अंतर्गत आप सभी किसान भाइयों ने जिस प्रकार का मंडी प्रशासन ने जो भी नियमानुसार तय किया है उसका आपने सभी ने अनुपालन पूरी तरह से किया। इसके लिए मैं आप सभी किसान भाइयों का दिल से धन्यवाद करता हूं कि जिस प्रकार से प्रशासन ने यहाँ पर चुना लाइन बनाई है इसका आपने पूर्णतः पालन किया दोस्तों। जिस प्रकार से आप देखेंगे आउट ऑफ डेट बिल्कुल भी देखने को नहीं मिले, जिस प्रकार की चूना लाइन थी उसी साइड में मंडी के अंदर ढेर हुए हैं। तो काफ़ी खुशी हुई कि किसान भाई ने अनुपालन किया पूरी तरह से। ये आज के लहसुन की आवक मंडी के अंदर देखने को मिली, काफ़ी बढ़िया क्वालिटी अभी है। और कुछ ताज़ा कटिंग माल मुझे जो आसपास में देखने को मिल रहा है, ये आप देखिएगा, ये सामने की ओर देखिएगा, वो नीचे देखिएगा, ये ऊपर की साइड में देखिएगा, ये कुछ ताज़ा लोट जो कि कल की कटिंग वाले ही मंडी के अंदर देखने को मिल रहे हैं। ये इस प्रकार से इसमें कुछ कच्चा भी आपको देखने को मिलेगा दोस्तों, तो थोड़ा कच्चा लहसुन उखाड़ने पर थोड़ा ध्यान दीजिएगा। और इधर भी आपको लहसुन देखने को मिलेगा जो कि साइड की वाली पट्टी है, इधर भी लहसुन खाली होना शुरू हो चुका है, ऊपर की साइड में भी खाली हो रहा है। जैसे कि मैं आपको बता देता हूँ यहाँ की आज की पूरी आवक की रिपोर्ट के साथ में। और उधर तो अभी खाली है, उधर लहसुन खाली हुआ नहीं है, उधर भी जगह है। बल्कि वजह यह है कि जो भी ढेर है तो किसान भाइयों ने उसको फैला कर खाली कर रखा है, तो उस लोट ने थोड़ी जगह ज़्यादा घेर रखी है। जिस प्रकार से भी आप देखेंगे एक एक लहसुन बिछा रखी है अभी, जो कि मैं आपको बता रहा हूँ दोस्तों, ये इस प्रकार से। और लोट भी इस प्रकार का दस बोरी का लोट है, तो वो भी बड़ी जगह यानी कि ज़्यादा ही जगह घेर रहा है। तो आप देखेंगे बाकी विशेष ज़्यादा उतनी आवक मंडी के अंदर तो अभी तो नहीं है। बाकी ये ढेर फैले हुए हैं, जिस प्रकार से आप देखेंगे ये पूरा लोट मात्र दो बोरी का लोट है और इतनी जगह घेरे हुए हैं क्योंकि माल नमी वाला जो इस प्रकार का आ रहा है, ताज़ा कटिंग वाले किसान भाई जो अभी खाली कर रहे हैं, तो उसकी वजह से लहसुन जिस प्रकार की मंडी के अंदर देखने को मिल रही है। तो मैं आपको बता रहा हूँ ये पूरा फील्ड साइड दोस्तों, अमूमन तो इसके अंदर आवक थोड़ी कम ही है, लेकिन जिस प्रकार से फील्ड में माल फैला हुआ है तो जिसकी वजह से ये आपको देखने को मिल रहा है। बाकी मैं आपको आवकों की रिपोर्ट बता देता हूँ कि इसके अंतर्गत अभी आवक किस प्रकार की है, जो कि ये इस प्रकार के लोट है, ऊपर पूरी जगह खाली है। साइड में स्थिति आप देखेंगे तो ये छपरे के सहारे वाली पूरी गली खाली है और ये पूरा प्लेटफॉर्म मैंने आपको बताया है। उस साइड में आवक की बात करते हैं दो सौ कट्टे चेंज वाले प्लेटफॉर्म के अंतर्गत, इसके अंतर्गत बात करते हैं दोस्तों तो हज़ार से बारह सौ कट्टों के आसपास के इसके अंदर आवक देखने को मिलेगी। और कुछ मान लेते हैं इसके अंदर कि 500-800 कट्टों की आवक इसके अंदर है, तो यानी कि दोस्तों अगर अभी की स्थिति में इस वाले प्लेटफॉर्म के अंतर्गत आप मान लीजिएगा कि 2000 कट्टों के आसपास की आवक देखने को मिली, क्योंकि सारे जो भी आप लोड देखेंगे ये माल काफ़ी शानदार है दोस्तों, जो कि मैं आपको बता रहा हूँ साइजेस के मामले में काफ़ी गजब है और माल भी सूखा है, जैसा कि मैंने आपको बताया। एक और शानदार क्वालिटी जो मुझे देखने को मिली है। क्वालिटी माल दूर से ही फ़र्क में आ जाते हैं दोस्तों, मैं आपको बता देता हूँ, वो वहाँ पर लोड पर आपको देखने को मिलेगा। ये काफ़ी शानदार क्वालिटी जो कि दूर से ही देखने को मिल जाती है, अगर क्वालिटी माल अगर आपका होगा ये स्पेशल, और काफ़ी शानदार भाव इसको किसान भाई देखने को मिलेगा दोस्तों। जो भी किसान भाई इसका लोड भी है तो मैं आपको बता रहा हूँ, आपने कुछ निशान भी इस पर कर रखा है, उस पर भी मेरी नज़र गई है जो आपने इसके ऊपर निशान किया है दोस्तों अपनी ढेर को परखने के लिए, तो वहाँ तक भी मेरी नज़र पहुँच गई है, आप इस पर क्या निशान करके गए हैं। तो लोड आपका ये है, काफ़ी अच्छी साइज़ है, माल भी सूखा है दोस्तों पूरी तरह से, जो कि मैं आपको बता रहा हूँ। और ये इस प्रकार की यहाँ की आवक की रिपोर्ट आज की दलौदा मंडी की। और इसके अंतर्गत जो कि माल आपको देखने को मिलेगा, तो मैं आपको एक अनुमानित कट्टे बता देता हूँ। ये जो पट्टी आपको देखने को मिलेगी जिसको ज़्यादा लहसुन है, तो इस ओर मान लीजिएगा आपकी लगभग लगभग मंडी के अंदर हज़ार से बारह सौ कट्टों की आवक इसके अंतर्गत आपको देखने को मिलेगी, और 500 कट्टों के आसपास की आवक इस सामने वाली फील्ड के अंतर्गत देखने को मिलेगा, और लगभग लगभग 100 से 150 कट्टों की आवक उस सामने वाली फील्ड को जो आपको देखने को मिलेगी, वो ट्रैक्टर खाली हो रहा है वहाँ पर। तो यानी कि दोस्तों अभी हाल फिलहाल में इसके अंतर्गत की अगर बात करते हैं आवकों की, तो पंद्रह सौ से सत्रह सौ कट्टों के आसपास की आवक इसके अंतर्गत है, और कुछ आउट ऑफ फील्ड है उसके अंतर्गत में मैं माल बता देता हूँ आपको, कुछ उस ओर भी देखने को मिल रहा है, उस ओर भी कट्टों की काउंटिंग करते हैं, उस ओर कितने कट्टे हैं, और उस ओर पचास कट्टे साठ कट्टे के लगभग आपको आवक उस वाले फील्ड के अंतर्गत देखने को मिलेगी। यानी कि टोटल ओवरऑल अगर कट्टों की बात करते हैं तो अभी हाल फिलहाल में मंडी के अंतर्गत दो हज़ार कट्टों की आवक हो चुकी है दोस्तों, जैसा कि आप देखेंगे। बाकी इस हिसाब से है क्योंकि फैले हुए ढेर भी हैं और कम बोरी में लंबे ढेर आपको देखने को मिलेगा। एक एक लहसुन किसान भाई ने जिस प्रकार की विचार रखी है मंडी के अंतर्गत, ये पूरा आपको देखने को मिलेगा आज की फील्ड स्थिति। दोस्तों जानकारी पसंद आई वीडियो को लाइक कीजिएगा, पहली बार जानकारी देख रहे हैं चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, जिससे कि आपको समय पर नोटिफिकेशन मिल जाए और आप सभी किसान भाई दलौदा मंडी से सारी जानकारी देख पाएँ।